कैथल सहकारी चीनी मिल द्वरा सभी किसानों का पूरा गन्ना लिया जाएगा यह बाद चीनी मिल के प्रबंद निदेशक गिरेंदर चौधरी ने मीडिया से बाचित करते हुए कही उन्होंने कहा कि यदि आवशक हुआ तो मिल को 20 माई के बाद भी चलाकर किसानों के एक-एक गन्ने की पिराई की जाएगी मिल प्रबंद द्वरा मिल की प्रति दिन पिराई शम्ता को पच्चिस सो कुईंटल और बढ़ाया गया है तथे जादा गन्ने को मद्दे नज़त रखते हुए अड़ाई लाग कुईंटल गन्ना 20 अप्रेल के बाद शावार मिल में बेजा जाएगा इस अंदर में जीन्द वे सफीदों चीनी मिल प्रबंदन से भी बाचित की जा रही है उन्होंने सपस्ट किया कि चीनी मिल में गन्ने की परचियों की पारदर्शी पर नाली अपनाई गई है पहले भी आती रही है जो डेली की हमारी सुगर प्रोडॉक्शन ओठाइसो क्विंटल के असपास है अब तक 3,53,650 क्विंटल चीनी अम बना चुके हैं जो सुगर की रिकवरी है ओन डेट 11 है एवरेज हमारी दस से उपर आ रही है जो गन्ना और सुगर की रिकवरी होती है किसानूं की जो पेमेंट है 77 परसेंट हम कर चुके हैं बाकी की 24 परसेंट भी 23 परसेंट जल्द ही कर दी जाएगी हमारी जो कैपेस्टी का जो यूटलाइज़सन है मील के संसादलों का वो अबाउट 95 परसेंट है सीजन के एंड तक परियास रहेगा 100 परसेंट हो जाए कैपस का जो ओप्टिवम जो यूटलाइज़सन होता है और रही बात गन्निक जो हमारा मैलेस गन्ना है टोटल पढ़तेगा वो है लग बग 10 लाख कोईंट जो की उमीद है कि 15 मई से लेके 20 मई तक के बीच में हम इसको पिराई कर देंगे इदि आउशक्ता पड़ी तो 20 मई के बाद भी हम मील को चलाएंगे मई महा से अक्तूबर महा तक आफ सीजन के दौरान मिल की मरम्मत का सीजन होता है इस वर्ष मिल की मरम्मत पर 4 करोड 64 लाक रुपे खर्च किये गए हैं तथा मरम्मत के लिए ई निविदा पर नाली अपनाई जा रही है मिल प्रबंदन द्वारा चीनी मिल को निरंतर चालू रखने के लिए सभी आउशक प्रबंद किये गए हैं न्यू न्यूज फॉर यू के लिए सिर्सा से डॉक्टर अभिशेक के साथ कैथल से नवीन मलोतरा की रिपोर्ट